करके किस तरीके से ipo के लिए अप्लाई किया जा सकता है। यानी अगर आप groww app का यूज़ करके Trading करते हैं, शेयर खरीदते बेचते हैं, तो आप ipo kaise kharidenge, यही मैं आपको इस video में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। अभी जो ipo चल रहा है उसको अप्लाई करके आपको लाइव दिखा दूंगा। आने वाले ipo के लिए आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है और आप बड़े आसानी से किसी भी ipo के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अगर video पसंद आएगी तो एक बार लाइक ज़रूर दबाइएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, ये जो groww app है इसको ओपन कर लेना है। groww app को मैं ओपन कर लेता हूँ। groww app को ओपन करेंगे, लॉगिन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। आपको यहाँ एक्सप्लोर के ऊपर क्लिक कर लेना है। एक्सप्लोर के ऊपर आप क्लिक करते हैं, इसके बाद आपको यहाँ पर अगर आपका म्यूचुअल फंड पे क्लिक है, गोल्ड पे क्लिक है, तो आपको स्टॉक्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर स्टॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे और ध्यान रखिएगा आपके पास डीमेट अकाउंट होना चाहिए। इसके बाद क्या करना है, आपको इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते करते जाना है। ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो एक जगह आपको आईपीओज लिखा हुआ आ जाएगा और उसके जस्ट नीचे ये एक सेक्शन आपको दिखाई देगा जहां पर लिखा हुआ आएगा कि आपका जो ipo है वो करंट में ओपन है या नहीं है। तो ओपन now one लिखा हुआ है, इसका मतलब एक ipo जो है फिलहाल में चल रहा है। हमें इसी के ऊपर क्लिक कर लेना है। इनिशियल पब्लिक ऑफर लिखा हुआ आ रहा है। ipo का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, यानी जब कोई कंपनी पहली बार stock market में लिस्ट होने वाली होती है, शेयर बाजार में आने वाली होती है, तो पहली बार जो शेयर इशू करती है कंपनी वो ipo के जरिए करती है, ठीक है, एप्लीकेशन के जरिए करती है। तो ये आप एप्लीकेशन कैसे दे सकते हैं, तो यहाँ पर करंट का जो भी ipo चल रहा होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे यहाँ पर एंथोनी वेस्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, और इसका जो भाव है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि एक शेयर की जो कीमत रहने वाली है वो तीन सौ तेरह रुपये से तीन सौ पंद्रह रुपये के बीच में रहने वाली है। और लॉट साइज में यहाँ पर एप्लीकेशन दिया जाता है। आप एक सिंगल शेयर के लिए एप्लीकेशन नहीं दे सकते हैं, लॉट साइज में देना होता है। तो यहाँ पर एक लॉट की जो क्वांटिटी रखी गई है वो सैंतालीस शेयर की रखी गई है और इसका ओपन डेट है इक्कीस दिसंबर और तेईस दिसंबर को ये क्लोज हो जाएगा। तो इक्कीस, बाईस, तेईस, तीन दिन इसमें अप्लाई आप कर सकते हैं। अगर और डिटेल देखना है तो आप व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपको और दिखाई देंगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितने शेयर्स के लिए ये इशू लाया गया है, कितने शेयर हैं और इसकी लिस्टिंग डेट क्या है, यानी Share Market में इस शेयर को आप ट्रेड कब कर पाएंगे, तो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस इसका डेट दिया गया है लिस्टिंग का। अब अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ अप्लाई के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। देखिए सबसे पहले बिड वन आपको दिखाई दे रहा है। बिड वन में आप देख रहे हैं शेयर्स की संख्या यहाँ पर डालनी होगी। अगर आपको एक लॉट के लिए अप्लाई करना है तो सैंतालीस रखना होगा, दो लॉट के लिए अप्लाई करना है तो यहाँ पर चौरानवे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको जितने लॉट के लिए अप्लाई करना है उतने लॉट को आप सैंतालीस से मल्टीप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पर मैक्सिमम आप तेरह लॉट तक अप्लाई कर सकते हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर मैं सिंगल लॉट ही अप्लाई करना चाहूँगा, यानी एक लॉट के लिए ही अप्लाई करना चाहूँगा, इसलिए यहाँ पर 47 रखा है क्वांटिटी। इसके बाद यहाँ पर बीड प्राइस, बीड प्राइस में आप अपना प्राइस अगर यहाँ डालना चाहते हैं, आपने देखा कि तीन सौ तेरह रुपये से 315 के बीच का इसका प्राइस ऑफर हुआ है, तो आप जो है कि 313 में अगर इसको ख़रीदना चाहते हैं, आप ये सोच रखे हैं कि भाई 313 में मिलेगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो हमें नहीं लेना है, तो आप यहाँ पर ये जो कट ऑफ प्राइस वाला ऑप्शन है, ये वाला, इसको चेक मार्क को हटा दीजिए और यहाँ पर आप जो है कि 313 डाल दीजिए। 313 डाल देंगे तो ये 313 में मिलेगा तो आपको मिल जाएगा, शेयर अलॉट हो जाएगा। अगर 313 से ज़्यादा यानी 314 में मिल रहा है, 315 में मिल रहा है तो आपको नहीं मिल पाएगा। ठीक है, तो बीड लगाने का क्या फ़ायदा नुकसान है वो आपने देख लिया कि अगर 313 में मिलेगा तो आपको मिलेगा, नहीं मिल पाया तो फिर नहीं मिलेगा। ठीक है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं कट ऑफ प्राइस के ऊपर लेना चाहता हूँ, यानी जो इसका मैक्सिमम भाव है 315, वहाँ तक भी मिले तब भी ले सकता हूँ। 313 में मिलेगा तो ले लेना है, 314 मिलेगा ले लेना है, 315 मिले तब भी हमें ले लेना है। तो आप यहाँ पर चेक मार्क लगा दीजिए, तो ये कट ऑफ प्राइस पे आपका एप्लीकेशन सबमिट होगा तीन सौ पंद्रह रुपये पे। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि इस एप्लीकेशन को आपको अप्लाई जो करना है वो 10 बजे से लेकर के शाम को 5 बजे तक आप इसमें एप्लीकेशन दे सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आपका जो टोटल अमाउंट ब्लॉक होगा इस ipo के लिए वो चौदह हज़ार आठ सौ पाँच रुपया ब्लॉक हो जाएगा। ये पैसा आपको अपने बैंक अकाउंट में रखना है, आपके बैंक अकाउंट से ये पैसा ब्लॉक हो जाएगा, कटता नहीं है, एक्चुअली ब्लॉक हो जाता है आपके बैंक अकाउंट में ही। और जब आपको शेयर मिल जाता है तब यह पैसा पूरी तरह से आपके बैंक अकाउंट से डिडक्ट होता है, कट जाता है। और अगर आपको शेयर नहीं अलॉट होता है, नहीं मिल पाता है, उस कंडीशन में ये पैसा जो है अनब्लॉक हो जाता है, आप उसको फिर यूज कर पाते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हमने बीड सेलेक्ट कर लिया है। अगर आपको कोई और बीड लगानी है तो ऐड बीड के ऊपर क्लिक करके एक और बीड भी आप लगा सकते हैं, लेकिन बेहतर होता है एक सिंगल बीड ही लगाइए आप, ज़्यादा सही रहता है। इसमें क्वांटिटी आपको जितनी रखनी है वो क्वांटिटी आप यहाँ डाल दीजिएगा, पर लॉट साइज के हिसाब से क्वांटिटी पड़ेगी वो आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है कहाँ, कंटिन्यू के ऊपर। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी upi id डालनी होगी। तो upi id का जो फर्स्ट पार्ट होता है आप यहाँ डालेंगे। एट द रेट ऑफ के बाद वाला जो पार्ट होता है यानी दूसरा पार्ट जो होता है वो आप यहाँ से क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। जैसे कई लोग पूछते हैं कि मेरे पास भीम ऐप है तो क्या उसका upi id support करेगा? तो बिल्कुल करेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं यूपीआई लिखा हुआ आ रहा है। ये देखिए यूपीआई लिखा हुआ आ रहा है, तो एट द रेट UPI इसका मतलब कि भीम ऐप को ये सपोर्ट करेगा। ठीक है, at the rate Y B L भी मुझे दिख रहा था यहाँ पर, तो इसका मतलब ये है कि ये फ़ोन पे को भी सपोर्ट करता है। बहुत सारे आपको यहाँ पर यूपीआई देखने को मिल रहे हैं जिनको ये सपोर्ट करता है। ओके, आई सी आई सी है, सिटी है, एस बी आई है, फेडरल है, इंडस हो। तो यहाँ पर मैंने अपने upi id का फर्स्ट पार्ट डाल दिया है। ज़्यादातर केस में आपका मोबाइल नंबर ही होता है। और उसके बाद यहाँ पर आपको सेकंड पार्ट upi का सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ एग्री कर लेते हैं टर्म कंडीशन को चेक मार्क लगा करके। उसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज के ऊपर आ जाते हैं। यहाँ पर जो है कि करना है नंबर आप शेयर में, तो आप यहाँ एडिट के ऊपर क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। नहीं करना है आपको, आपकी इन्फॉर्मेशन सब सही लग रही है, तब आप यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करिए, आपका चौदह हज़ार आठ सौ पाँच रुपये जो है वो ब्लॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो रिक्वेस्ट है वो सर्वर के ऊपर चली गई है, लेकिन जो पैसा ब्लॉक करने की बात है उसके लिए आपको आपके upi app के ऊपर, जो भी ऐप का upi id आपने यूज़ किया था, भीम ऐप का किया था, फ़ोनपे का किया था, गूगल ऐप का किया था, उसके ऊपर आपको विद इन 24 आवर, 24 घंटे के अंदर एक पेमेंट रिक्वेस्ट आएगी, उसको आपको पिन डाल करके अप्रूव करना होगा। जब आप उस रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देते हैं पिन डाल करके, तब आपका पैसा जो है कि ब्लॉक हो जाता है और आपका ये जो एप्लीकेशन है ये 100% सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है। यहाँ पर आपको डन के ऊपर क्लिक कर देना है। और अगर आप किसी तरीके का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और इस स्टेटस को चेक कर सकते हैं कि ipo जो है कि वो ओपन कंडीशन में कब तक है और किस डेट को क्लोज हो रहा है, किस डेट को जो है कि शेयर आपके डीमेट अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। वो डेट है 31 दिसंबर 2020। 31 दिसंबर को जो है कि आपको पता चल जाएगा कि आपको शेयर अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर हो गया है तो आपके डीमेट अकाउंट में स्टॉक ट्रांसफ़र हो जाएगा, अगर नहीं हुआ है तब आपका पैसा आपका अनब्लॉक हो जाएगा। लिस्टिंग का डेट जो है वो 1 जनवरी 2021 दिखाई दे रहा है। अगर आपको शेयर मिल गया है तो आप यहाँ पर कंपनी जब लिस्ट होगी तो उस टाइम पे आप उसको बेच सकते हैं।